नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Harish और आप देख रहे हैं electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो हमारा इस आईसी के ऊपर है, जो हमारी ये regulator IC है और ये कितने प्रकार की आती है और ये कैसे काम करती है वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा। क्योंकि दोस्तों ये आईसी जो है बहुत प्रकार की आती है और ये सेम ही दिखने में होती है, लेकिन आप इसको कैसे चेक कर सकते हो कि जो हमारे circuit में जो आईसी लगी हुई है वो यही है या नहीं है और हमें कौन सी आईसी उसके अंदर लगानी चाहिए। तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके अंदर ये आईसी हमारी कुछ इस तरीके से होती है। तो ये देखिए हमारी जो आईसी है ये कुछ इस तरीके से होती है, इस तरीके से। मैं यहाँ पर देखिए दो आईसी बना देता हूँ जिसे कि आपको मैं अच्छी तरीके से समझा सकूँ। और दोस्तों वीडियो को जो है स्किप ना करें, क्योंकि वीडियो को अगर स्किप कर देते हैं तो आपको अधूरी ही जानकारी मिलती है, पूरी जानकारी नहीं मिल पाती। तो देखिए इस आईसी का अब ये देखिए मैं आपको नंबर दिखाता हूँ। तो नंबर देखिए AMS1117, AMS1117, इसका इस आईसी का नंबर इस तरीके से है, AMS1117। तो अब देखिए इस आईसी के अंदर दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है, इसके अंदर आईसी के अंदर 1.8, आपने देखा इसमें लिखा हुआ है 1.8, इस तरीके से लिखा हुआ है। तो दोस्तों इसका मतलब हुआ 1.8 वोल्टेज ये आउटपुट करेगी हमें आईसी। इस 1.8 का मतलब ये हुआ। और बहुत सी आईसी पे लिखा हुआ होता है ADJ, इस तरीके से, बहुत सी आईसी पे इस तरीके से लिखा हुआ है। तो दोस्तों इसका मतलब क्या हुआ कि ये आईसी जो है अगर हम यहाँ पर वोल्टेज 3.3 या 5 वोल्ट देते हैं और ये हमारी आउटपुट वोल्टेज है, और ये वाली पिन और ये वाली पिन हमारी दोनों शॉर्ट होती है, ये वाली और ये वाली पिन हमारी दोनों शॉर्ट होती है, ये भी आउटपुट है, ये भी आउटपुट है। तो ये वाली पिन हो गई हमारी आउटपुट। अब देखिए आउटपुट है, और ये वाली पिन हो गई दोस्तों हमारी ground, G N D, G N D, तो ये हो गई हमारी ग्राउंड। अब देखिए, और ये हमारी इनपुट 3.3 वोल्ट, यहाँ पर 5 वोल्ट भी दे सकते हैं और आप 15 वोल्ट तक इसके ऊपर दे सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए ये इस तरीके से है। अब देखिए इसके अंदर जो है यहाँ पर आईसी होती है आपकी कई प्रकार की। मैं आप अभी आपको सारी इमेजें दिखाऊंगा कि कौन सी आईसी किस तरीके की होती है, लेकिन दिखने में सेम होती हैं। अब देखिए जिस पे एडजस्टेबल लिखा हुआ है ये होता है ADJ, मतलब कि ये आईसी एडजस्टेबल है। इससे आप जो है 1.2 से लेकर और 5 वोल्ट तक इससे आप वोल्टेज ले सकते हैं। तो वोल्टेज लेने के लिए आपको क्या करना होगा, देखिए यहाँ पर तो आप जब इनपुट सप्लाई देंगे ये हमारी इनपुट सप्लाई है। तो जब हम इनपुट सप्लाई यहाँ पर देंगे और ग्राउंडिंग जो है यहाँ पर लगाएंगे तो यहाँ से हमारी जो आउटपुट निकलेगी वो निकलेगी 1.8 वोल्टेज, यानी कि ग्राउंडिंग और 1.8 वोल्टेज से हम दोनों वायर लेके कोई भी सर्किट को चला सकते हैं। लेकिन अगर ये आप, आपकी आईसी ख़राब है तो ये आउटपुट पे वोल्टेज नहीं देगी। जब तक आप इनपुट पे वोल्टेज चेक करेंगे और आउटपुट पे नहीं दे रही है वोल्टेज 1.8, तो ये आईसी आपकी ख़राब है, ये आपको चेंज करनी होगी। लेकिन ये याद रखें कि अगर 1.8 वोल्टेज की आईसी निकाल रहे हैं तो यहाँ पर आप एडजस्टेबल वाली आईसी नहीं लगा सकते, और अगर आपकी एडजस्टेबल वाली आईसी ख़राब है तो आप 1.8 वोल्टेज वाली आईसी नहीं लगा सकते। जो आईसी आप निकालेंगे वही आपको लगानी होगी। आगे मैं वीडियो में आपको सारी आईसी दिखाऊंगा कि कितने प्रकार की इसमें आईसी आती हैं। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है 1.8 वोल्टेज, तो यानी कि ये आईसी जो है यहाँ पर 3.3 वोल्टेज आती है और ये आईसी हमें 1.8 वोल्टेज हमें इन कार्ड को ऑन करने के लिए देती है। इस तरीके से देखिए यहाँ पर भी आईसी लगी हुई है, तो देखिए ये भी 1.8 वोल्टेज है। तो इन आईसी को दोस्तों ये काम है कि अगर आप ये आईसी आप निकाल रहे हो तो आपको यही नीचे वोल्टेज को यहाँ चेक करना होगा कि इस पर कितनी वोल्टेज लिखा हुआ है और वही आईसी को आपको लगाना होगा। और आउटपुट पे आपको वोल्टेज चेक करनी होगी कि आईसी ये जितने वोल्टेज इस पर लिखे हुए हैं उतने दे रही है तो ठीक है, अगर नहीं दे रही है तो वो आईसी ख़राब है। अब आगे चलते हैं, मैं सारी आईसी आपको दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों ये है हमारी सारी आईसी जो मैंने आईसी को निकाल लिया है। तो देखिए 1117 जो आईसी है, सबसे पहले देखिए मैं एडजस्टेबल आईसी दिखाता हूँ, उस पर कुछ इस तरीके से लिखा हुआ होता है। यहाँ पर देखिए आईसी नंबर भी वही लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है ADJ। इसका मतलब हुआ दोस्तों ये एडजस्टेबल आईसी है, इससे आप 1.2 से लेकर और 5 वोल्ट तक इस आईसी से ले सकते हैं। इस आईसी का दोस्तों ये काम है। फिर आ जाते हैं देखिए हम दोस्तों, ये हमारी आईसी है 1.5, तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है देखिए 1.5, यानी कि ये आईसी इनपुट सप्लाई पे जितनी भी वोल्टेज देंगे आप, लेकिन आउटपुट पे ये आपको 1.5 वोल्टेज देगी। अगर आपकी ये आईसी देखिए कभी भी ख़राब होती है तो आपको 1.5 ही लगानी है। फिर आ जाते हैं देखिए यहाँ पर एक 1.8 वोल्टेज, इस पर भी देखो लिखा हुआ है 1.8 वोल्टेज, यानी कि ये 1.8 वोल्टेज आउटपुट आईसी है, regulator ic. फिर आ जाते हैं हम देखिए यहाँ पर आपको अपने सर्किट के हिसाब से देखना होता है कि आईसी हमारी कौन सी लगी हुई है और कितने वोल्टेज की लगी हुई है। तो आप जितने वोल्टेज की आईसी निकालोगे वही वोल्टेज की आपको आईसी लगानी है। तो आप यहाँ पर पिन नंबर 2 पे चेक कर सकते हो कि इसके अंदर आउटपुट पे जितनी वोल्टेज इस पे लिखी हुई है उतनी आती है या नहीं आती है। अगर नहीं आती है आपको आईसी को चेंज करना होगा।
फिर देखिए यहाँ पर ये 3.3 वोल्टेज भी आती है इसके अंदर। यहाँ पर देखिए 3.3 वोल्ट लिखा हुआ है, तो इसका मतलब यह, तो दोस्तों इसके अंदर दिक्कत क्या होती है कि देखिए इसके अंदर 3.3 तो लिखा हुआ है लेकिन वोल्ट नहीं लिखा हुआ है। इसलिए कभी-कभी हमारे जो नए भाई होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स लाइन के अंदर वो थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं कि आईसी के अंदर 3.3 क्या लिखा हुआ है, और वो 1117 आईसी का नंबर देखते हैं और लगा देते हैं, लेकिन उनका जो circuit है वो ऑन नहीं होता, क्योंकि जब तक हम जितनी वोल्टेज हमारे circuit को रेगुलेटर करी गई है अगर उतनी नहीं है तो हमारा circuit ऑन नहीं होता। और इसके अंदर दोस्तों आपको जो पाँच वोल्ट की भी आईसी मिलती है, देखिए ये पाँच वोल्ट की आईसी है, इसके अंदर देखिए नंबर वही है लेकिन नीचे नीचे लिखा हुआ है फाइव पॉइंट ज़ीरो, यानी कि ये आउटपुट के ऊपर फाइव पॉइंट ज़ीरो वोल्टेज देती है। और जो दोस्तों इसकी देखिए, ये देखिए ये इसके अंदर जो है इसकी एडजस्टेबल ग्राउंड है। तो देखिए इसमें जो पिन नंबर वन है, अगर आपकी आईसी पे ए डी जे लिखा हुआ है तो आपको क्या करना होगा, ग्राउंड से वन, वन ओम से लेकर और वन के तक अगर कोई भी Resistance को लगाते हो इसके बीच में, तो यहाँ पर आप जैसी आपकी Resistance होगी आउटपुट पे आपको उतनी ही वोल्टेज मिलेगी। इसके अंदर 1.2 से लेकर 5 वोल्ट तक इस आईसी से आप ले सकते हो, जिसके ऊपर ए डी जे लिखा हुआ है, मतलब उसके ऊपर कोई भी वोल्टेज नहीं लिखी हुई होती, उसके ऊपर सिर्फ यही लिखा हुआ होता है। और इनकी जो pinout होती है दोस्तों वो इस तरीके से होती है, पहली नंबर इसकी ग्राउंड होती है, दूसरी जो आउटपुट होती है, तीसरी जो है इनपुट होती है, और जो इसकी ऊपर वाली बड़ी वाली लेग है ये भी हमारी आउटपुट ही होती है, ये दोनों आपस में अंदर से शॉर्ट होती है। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा। और दोस्तों हमारा जो नया चैनल है ईवी शॉर्ट के नाम से, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया, वहाँ पर जाके उस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि वहाँ पर भी मैं ऐसी जानकारी दोस्तों।